world affairs और current affairs का ये टॉपिक है जिसको आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ये है जी new dimensions in Middle East के middle east के अंदर जो न्यू डायमेंशंस अब बन रही हैं वो क्या हैं, या फिर China's role in Middle East, चीन का जो है वो क्या रोल प्ले होने जा रहा है middle east के अंदर स्पेसिफिकली और इसके साथ साथ वर्ल्ड के अंदर, और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर भी इसे आप कह सकते हैं या new world order in Middle East भी कह सकते हैं। तो इसमें हम आंसर्स लेने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम आंसर लेंगे beginning of new world order, ये क्या न्यू वर्ल्ड ऑर्डर दोबारा से जो है वो इसकी क्या बिगिनिंग हो रही है। दूसरा हम आंसर लेंगे new order in Middle East की, कि middle east के अंदर स्पेसिफिकली ये क्या न्यू वर्ल्ड ऑर्डर हमें देखने को मिल रहा है। थर्ड है new order in Asia. Fourth answer लेने की कोशिश करेंगे China, Saudia and Iran new beginning, ये क्या है। और पांचवा हम लेंगे पाकिस्तान यहाँ पे कहाँ पे जो है वो कहीं पे फिट होता है या नहीं होता। तो इन आंसर्स का हम, इन क्वेश्चंस का जो है हम आंसर लेने जा रहे हैं। तो स्पेसिफिकली ये जो हम डिस्कस करेंगे ये सारे के सारा middle east के जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे, तो उसी को हम सेंटर पॉइंट रखेंगे, ठीक है। तो अब सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले ये मैप है, आप इस मैप को ज़रा देखिए और यहाँ पे आप समझने की कोशिश करिए कि फ़िलहाल अभी के जो हालात हैं middle east में वो क्या हैं, या कुछ टाइम पहले तक के अगर हम कहें एक माह पहले तक के हालात थे तो वो क्या थे। इसमें हमें दो बड़े ब्लॉक्स देखने को मिलते हैं। एक ब्लॉक है ईरान का, ठीक है, और दूसरी साइड पे ब्लॉक है सऊदी अरब का। यानी कि कुछ कंट्रीज ईरान को सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ सऊदी अरब को सपोर्ट कर रहे हैं। और ये डिवीजन अभी के नहीं बल्कि हज़ारों सालों की ये डिवीजन है, इसी तरह से मौजूद है कि सऊदीया और ईरान हमेशा से ही एक दूसरे के जो है राइवल रहे हैं, एक दूसरे दूसरे के दुश्मन रहे हैं। और किस वजह से? सेक्ट की वजह से। यानी जो सऊदीया है यहाँ पे सुन्नी इस्लाम है, जिसे हम अहले हदीस भी यहाँ पे पाकिस्तान में कहते हैं, लेकिन एक्चुअली में सुन्नी इस्लाम है। दूसरी साइड पर जो ईरान है यहाँ पे शिया इस्लाम है। अब ईरान की सपोर्ट में यहाँ पे मौजूद है जी सीरिया, ठीक है। गो के सीरिया में आबादी जो है वो सुन्नियों की ज़्यादा है और जो हुकूमत है बशार अल असद की वो शिया की है। इसी तरह से ईरान की सपोर्ट इराक के अंदर भी बहुत बड़ी मौजूद है, क्योंकि इराक में ईरान के बाद सबसे ज़्यादा शिया मौजूद हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पर यानी middle east के अंदर शिया जो हैं वो ईरान इराक के अंदर मौजूद हैं। इसी तरह से अगर हम बात करते हैं सऊदी अरब की, तो सऊदी इराक इराक के अंदर सुन्नी भी मौजूद है लेकिन दूसरे नंबर पे हैं, लेकिन सीरिया के अंदर यानी शाम के अंदर जो है वो सुन्नी बहुत ज़्यादा मौजूद हैं। इसी तरह इजिप्ट के अंदर मौजूद हैं। तो लेकिन खैर ये आ जाता है हमारा जो है वो अफ्रीका की साइड पे, तो मेनली जो फोकस है वो middle east का है। इसी तरह से अगर यमन में आप देखते हैं तो यहाँ पर भी शिया और सुन्नी का हमें एक तनासुब देखने को मिलता है। गो कि सुन्नी ज़्यादा है, शिया कम है, लेकिन फिर भी हमें यहाँ पर एक लड़ाई भी देखने को मिलती है जिसमें एक साइड पर जो है ये प्रॉक्सी वॉर हो रही है। एक साइड पर सऊदी अरब जो है वो इस गवर्नमेंट को, यमन की गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रहा है, दूसरी साइड पे जो उसके बागी हैं, जो शिया हैं, उनको ईरान जो है वो सपोर्ट कर रहा है असले की सप्लाई वगैरह, और जिससे वो सऊदी अरब के ऊपर जो है वो लातादाद हमले कर चुके हैं, मिसाइल हमले कर चुके हैं, कभी उसकी ऑयल रिफाइनरी को आग लगाना, कभी कहाँ कभी कहाँ। तो वो सारा असला जो सप्लाई हो रहा है वो ईरान को हो रहा है, क्योंकि ईरान और सऊदीया आपस में दुश्मनी जो है वो प्रॉक्सी वॉर्स के थ्रू निकाल रहे हैं, डायरेक्ट वॉर नहीं हो रही। इसी तरह से यहाँ पे कतर का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है। गो कि कतर जो है, कतर और सऊदीया की बिल्कुल नहीं बनती, उसकी वजह एक अल जजीरा टी वी भी है, ठीक है, जो कि सऊदीया की बादशाहत को नहीं मानता, ये उसे चैलेंज करता है। इसी तरह से अगर हम देखते हैं तो यू ए ई जो है वो सपोर्टर है सऊदी अरब का, ठीक है। तो तुर्की यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है, तुर्की गो के एक न्यूट्रल है, ये एक इस्लामिक स्टेट के तौर पर जो सामने आया है। तो बेसिकली यहाँ पे दो मेजर ब्लॉक्स हमें देखने को मिल रहे हैं। एक है सुन्नी ब्लॉक जिसको सऊदी अरब लीड कर रहा है, जिसमें सऊदी अरब है, यू ए ई है, मेनली जो है ये इसका फोकस है, और साथ में जो है बहरीन है, लेकिन वो छोटा सा कंट्री, उसका इतना कोई फर्क नहीं है। दूसरी साइड पर हम ईरान देखते हैं तो अल्टीमेटली हमें ईरान यहाँ पे जो है वो शिया स्टेट के तौर पर देख, देखने को मिल रहा है, लेकिन जिसकी सपोर्ट जो है वो सीरिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। तो ईरान, सीरिया और साथ में इससे पहले जो है वो रशिया भी यहाँ पे, रूस भी शामिल था, तो इनका एक ब्लॉक यहाँ पे बन रहा था। और दूसरी साइड पे अब देखिए यहाँ पे जरा समझिएगा रोल बिग पावर्स का क्या आ रहा है। यहाँ पे सऊदी अरब है तो सऊदी अरब के साथ यू ए ई है, तो इनके साथ यहाँ पे इनके रिलेशंस जो हैं वो बिल्ड हो रहे हैं इसराइल के साथ, ठीक है। इसको इब्राहिम एकॉर्ड भी बोलते हैं, जो खैर अभी टूट चुका है, लेकिन यहाँ पे रिलेशंस इनके आपस में बिल्ड हो रहे हैं। और आई टू you to जो है उसके अंदर भी ये चीज़ हमने देखी कि यहाँ पे भी इनके रिलेशंस को मजीद आगे लेके जाया जा रहा है। तो इस ब्लॉक को सपोर्ट कर रहा है अमेरिका, यानी एक साइड पे जो ब्लॉक है ईरान का और सीरिया का, या उसमें इराक भी शामिल है आप कह लें, तो इसको सपोर्ट कहाँ से मिल रही है? रशिया से। वही कोल्ड वॉर का एक सिनेरियो हमें देखने को मिल रहा था middle east के अंदर। और यहाँ पे दूसरी साइड पे सऊदी अरब जो है वो बहुत पुराना जो है वो एलाई है अमेरिका का और टफ टाइम देने की कोशिश कर रहा है ईरान को, जिसमें हमने देखा दो हज़ार पंद्रह में यहाँ पे जो है वो ईरान का जो है न्यूक्लियर प्रोग्राम भी साइन हुआ, उसको बंद किया गया और उसके ईरान के ऊपर सेंक्शंस लगाई गई और ईरान के हालात बड़े ख़राब हैं इस वजह से। और सऊदी अरब जो है वो बड़ी इंजॉय कर रहा था मोनोपोली यहाँ पे कि भाई बहुत अच्छा है, लेकिन गो के जो यमन से जो बागी हैं, हौती बागी जो हैं वो अटैक कर रहे थे, तो वो सऊदी अरब को चैन नहीं लेने दे रहे थे। तो फिलहाल तक के ये हालात है यहाँ पे कि यहाँ पे सेक्टेरियनिज्म है बहुत ज़्यादा, फिरका वारियत जिसे हम कहते हैं, वो फिरका वारियत हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है इस middle east के अंदर। और हर साइड पे शाम की अगर बात करें, इराक की बात करें, तो यहाँ पे तो ऑलरेडी जो है वो आपको पता है जंग लगी हुई है, हालात ख़राब है। लेबनान की बात करें जो इसराइल के बॉर्डर के साथ है, वहाँ पे हालात ख़राब है, इसराइल के ख़राब है, ठीक है। जॉर्डन की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर भी कुछ अच्छे हालात नहीं है, यमन के हैं, तो हर साइड पर आग लगी हुई है। ये है अभी तक के हालात, ठीक है। अब जब हम आगे बढ़ेंगे तो हमें फिर ये समझ आएगी कि ये जो डेवलपमेंट्स नई हो रही हैं ये किस लिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्यों हैं। अब आप हालात देख चुके हैं कि क्या हालात हैं, और यही हालात फिर वर्ल्ड की पॉलिटिक्स के ऊपर भी असरअंदाज होते हैं, खास करके जो मुस्लिम पॉलिटिक्स है, जो मुस्लिम कंट्रीज है वहाँ पे, जैसे लीबिया देखिए, यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा कि शिया और सुन्नी की जो है वो तकसीम है, वही हालात देखने को मिल रहे हैं ट्यूनेशिया के अंदर, ट्यूनिस के अंदर, वही पाकिस्तान में भी आपको देखने को मिलेंगे। तो अब आगे बढ़ते हैं कि क्या हो रहा है, नई जो डेवलपमेंट्स हैं वो क्या हैं। अब देखिए अगर हम बात करते हैं कि चाइना's ग्लोबल एम्बिशंस की, कि हो क्या रहा है यहाँ पे। चाइना ने क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया इनको मिलाने में या मिडिल ईस्ट का ये जो हालात हैं इनको ठीक करने में, तो उसमें हम कहते हैं चाइना's के ग्लोबल एम्बिशंस क्या हैं, सबसे पहले हम इन्हें डिस्कस करते हैं।
ईरान सऊदिया मीटिंग जो है वो होती है जी मार्च छह दो हज़ार तेईस को बीजिंग के अंदर, ठीक है। सबसे पहली डेवलपमेंट क्या होती है मार्च छह को, इससे पहले भी हो चुकी हैं लेकिन ये मेजर डेवलपमेंट्स हैं कि ईरान और सऊदिया की जो है वो एक बहुत ही लंबे अरसे के बाद एक मीटिंग होती है छह मार्च दो हज़ार तेईस को बीजिंग चीन के अंदर। और चार साल चार दिन के बाद सॉरी चार दिन के बाद जो है वो हालात को नॉर्मलाइज कर, करने की कोशिश की जाती है, या इस मीटिंग के बाद, यानी कि क्योंकि मीटिंग का पर्पस क्या था कि जो हालात बने हुए हैं इनको दूर किया जाए और ईरान और सऊदी अरब को साथ लाया जाए। तो उसके लिए चार दिन बाद हम देखते हैं कि हालात जो है वो नॉर्मलाइज होना स्टार्ट हो जाते हैं और कुछ डेवलपमेंट्स होना स्टार्ट हो जाती हैं। ये एक लैंडमार्क एग्रीमेंट होता है टू ट्रांसफॉर्म middle east, कि ये जो एग्रीमेंट होता है सऊदिया का और ईरान का चीन के अंदर, ठीक है, चीन की सालसी में, तो ये एक लैंडमार्क एग्रीमेंट है क्योंकि एक सालों के बाद दोबारा से सऊदिया और ईरान जो हैं इन्होंने अपने ताल्लुकात को बेहतर करने की तरफ जो है वो स्टेप उठाया है और एक सीरियस स्टेप उठाया है, क्योंकि इससे पहले हमने देखा कि अमेरिका ने भी कोशिशें की लेकिन वो कामयाब नहीं रहा, कहीं पर उसकी कोशिशों में फ़र्क था, कहीं पर जो है वो इन्होंने इसको सीरियस नहीं लिया, लेकिन अब ऐसा नहीं हुआ। तो इसके साथ साथ बीजिंग की जो राइवलरी है वो क्या है जी, वो वाशिंगटन के साथ बहुत ज़्यादा है। हम ये जानते हैं अमेरिका के और चीन के ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, इसलिए चीन ये चाहता है कि वो अपने आप को इस रीजन के अंदर पावरफुल करे। वो यहाँ पे बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट भी लगा चुका है, इसलिए वो चाहता है कि अमेरिका को यहाँ से वापस भेजे। तो ये चाइना के ग्लोबल एम्बिशंस हमें देखने को मिल रहे हैं यहाँ पे। अब इससे पहले गो कि हम ये कह रहे हैं कि ये जो ताल्लुकात नॉर्मल हुए वो चाइना ने करवाए, लेकिन इससे पहले जो कोशिश की वो अमेरिका ने की। अब अमेरिका ने क्या कोशिश की कि यू एस मिडिल ईस्ट की जो टॉक्स थी वो दो हज़ार पंद्रह से स्टार्ट हुई थी। गो कि उस टाइम पे हमने देखा कि कुछ ना कुछ हो रहा था, लेकिन उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स ने जो सीरियस जो यानी कि इसके ऊपर काम करना स्टार्ट किया वो दो हज़ार इक्कीस के अंदर, यानी अमेरिका ने दो हज़ार इक्कीस में ये कोशिश की कि ये जो ईरान का इशू है और ख़ास करके जो सऊदिया का और यमन का जो इशू चल रहा है, ठीक है, सऊदी और यमन, क्योंकि सारे का सारा ईरान सपोर्ट कर रहा था यमन के बागियों को, तो अल्टीमेटली यमन के बागी आगे जो है वो फिर सऊदिया के ऊपर अटैक कर रहे थे, क्योंकि सऊदी अरब जो है वो सपोर्ट कर रहा था यमन की हुकूमत को, यहाँ पे जो सुन्नी हुकूमत थी। तो इस वजह से जो अमेरिका था उसकी कोशिश ये थी कि ईरान को किसी तरह से यहाँ से तनहा किया जाए और सऊदिया का और यमन का इशू सॉल्व किया जाए। यानी कि उसकी ये कोशिश हरगिज़ नहीं थी कि ईरान और सऊदिया का कॉन्फ्लिक्ट दूर किया जाए, बल्कि उसकी ये कोशिश थी कि भाई कॉन्फ्लिक्ट तो वैसे रहेगा लेकिन इन दोनों के मसले मसाइल, सऊदिया और यमन के मसले मसाइल जो है वो हल किए जाएँ। तो इसकी कोशिश थी एंड कॉन्फ्लिक्ट किया जाए यमन के अंदर, जिसके अंदर फाइव राउंड्स हुए जो डायरेक्ट टॉक्स हुई और इनफॉर्मल कन्वर्सेशन भी इसके अंदर हुई और जो कि जारी रही। इसी में फिर हमने देखा कि जो बाइडन जो हैं उन्होंने विजिट किया सऊदी अरेबिया का जुलाई दो हज़ार बाईस के अंदर, यानी इन्हीं डिस्कशंस को मजीद आगे ले जाने के लिए जुलाई दो हज़ार बाईस में जो बाइडन का विजिट हुआ सऊदी अरब का, जिसमें जी सी सी यूनियन जो थी, अब जी सी यूनियन जो है वो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल जो है जिसमें बहरीन है, कुवैत है, ओमान है, कतर है, सऊदी अरेबिया है और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, ठीक है, ये मुल्क इसके अंदर शामिल हैं जिसमें ईरान नहीं है, अल्टीमेटली ये अरब लीग के मुल्क हैं। तो इन इस कौंसिल को भी साथ मिलाया गया अपनी निगोशिएशंस के अंदर कि भाई ये जो मसले मसाइल हैं सऊदी और यमन के, इनको ख़त्म किया जा सके।
और साथ में ये कोशिश की गई भरपूर तरीके से कि किसी तरह से जो है वो इसराइल को भी इन बात बातचीत के अंदर शामिल किया जा सके ताकि ईरान को यहाँ पे काउंटर किया जा सके। यानी इन सारी जो कन्वर्सेशंस थी इसका मकसद क्या था कि ईरान को अकेला करना, क्योंकि ईरान से सबसे बड़ा प्रॉब्लम किसको है हम ये जानते हैं, इसराइल को सबसे बड़ा प्रॉब्लम है और अमेरिका को फिर उसके बाद प्रॉब्लम है। तो अल्टीमेटली यहाँ कोशिश थी कि इस जी सी सी कंट्रीज को मिलाया जाए, साथ में जो है वो सऊदी अरब को भी उनके जो आपस के इशू है ख़त्म किए जाएँ और इस तरह से जो ईरान के गिर्द है वो घेरा तंग किया जाए और एक जो है वो मुश्तरका तौर पे जो है हम ये कह सकते हैं कि एक डिफेंस जो है बिल्ड किया जाए ईरान के खिलाफ, यानी मुस्लिम कंट्रीज़ का। तो इसका रिजल्ट क्या हुआ कि टॉक्स फेल हो गई, अल्टीमेटली जो है इनका वो रिजल्ट नहीं निकल सका जो अमेरिका ने कोशिशें की दो हज़ार बाईस के अंदर, यानी दो हज़ार इक्कीस और बाईस में ये जारी रही। अब जी सी सी कंट्रीज आप यहाँ पे देखिए तो ये सऊदी अरब है, यहाँ पे इस साइड पे ओमान है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, कतर है, बहरीन है और कुवैत है। गो कि यहाँ पे कतर के भी बहुत से सीरियस इश्यूज जो हैं वो चल रहे हैं सऊदी अरब के साथ, लेकिन ये कोशिश की जा रही थी कि इनके इश्यूज को जो है वो सॉल्व किया जा सके। अब कॉजेज ऑफ फेलियर की अगर हम बात करते हैं कि ये जो अमेरिका ने जो टॉक्स की थी ये फेल क्यों हुई, तो उसमें सबसे पहले इसराइल की इन्वॉल्वमेंट थी, क्योंकि यहाँ पे जितने अरब कंट्रीज हैं अल्टीमेटली वो इसराइल के साथ हम जानते हैं वॉर भी कर चुके हैं, उनके हालात उस तरह से नहीं हैं, तो एक तो उसकी इन्वॉल्वमेंट थी, इसलिए उन्होंने उस तरह से संजीदगी नहीं दिखाई कि हम यार इसराइल के बिना पे जो है मुस्लिम कंट्रीज को आपस में तकसीम करें। दूसरा बना जी सऊदी विजन ट्वेंटी थर्टी, कि सऊदिया जो है वो लॉन्ग टर्म विजन देख रहा था, लेकिन जो अमेरिका है वो शॉर्ट टर्म विजन के तौर पर यहाँ पे काम करने की कोशिश कर रहा था, जिस वजह से सऊदिया ने भी वो दिलचस्पी या वो गर्मजोशी नहीं दिखाई। थर्ड जो वजह बनी वो बनी थी U S wanted to dominate, कि अमेरिका जो है वो इस खित्ते के अंदर अपनी हुक्मरानी जो है वो करना चाहता था, यानी पहले भी उसी की हुक्मरानी थी अल्टीमेटली, तो वो यही चाहता था कि मिडिल ईस्ट के जो डिसीजंस हैं वो उसी के तहत लिए जाएं, वही सारे के सारे फैसले यहाँ पे कर सके, वो डोमिनेट करे। तो इस वजह से ये किसी को भी पसंद नहीं था अल्टीमेटली, तो ये कॉजेज उसके फेलियर के बने। अब अगर हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं जी सऊदिया का विजन ट्वेंटी थर्टी क्या है, कि तब हमें ये समझ आएगी कि ये जो हालात नॉर्मल हुए हैं सऊदिया ने इस विजन के तहत सारे के सारे हालात नॉर्मल किए। यानी अगर हम ये देखते हैं कि जो middle east है, middle east की सारी पॉलिटिक्स इस टाइम पे जो है वो सऊदिया के गिर्द घूम रही है। तो सऊदिया के गिर्द इसलिए घूम रही है कि सऊदिया की अपनी जो पॉलिसी है वो सारी की सारी ट्वेंटी थर्टी विजन के गिर्द घूम रही है, कि यहाँ पे उसकी मजबूरी बन चुकी है सऊदिया की कि मिडिल ईस्ट के अंदर हालात जो है उसको बेहतर कर सके अपने इस विजन को अचीव करने के लिए। अब ये विजन क्या है? देखिए विजन सबसे पहले आप समझिए विजन बनाने की जरूरत क्यों पड़ी। जरूरत इसलिए पड़ी, बहुत सिंपल सी बात है कि अब ये जो ऑयल की इकोनॉमी है, ऑयल एंड गैस की इकोनॉमी अल्टीमेटली सऊदीया की, ये होने जा रही है ख़त्म, क्योंकि दुनिया जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर जा रही है, अल्टीमेटली सोलर के ऊपर जा रही है, तो ये एनर्जी जो है वो बहुत ज़्यादा टाइम अब सस्टेन नहीं कर सकती। कार्बन के इशूज़ हैं, क्लाइमेट के चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, माहौल का आपने देख लिया क्या हो रहा है, बिला वजह बारिशें और इतना ज़्यादा जो हो रहा है, तो अल्टीमेटली इसको अब ख़त्म होना है, ये आप कह लें इसकी लास्ट सेंचुरी होगी। तो फिर क्या होगा, फिर उसके अगेंस्ट में सऊदीया को कुछ और चाहिए होगा, क्योंकि उसकी सारी यानी अस्सी परसेंट इकोनॉमी तो बेस करती है किसके ऊपर, ऑयल एंड गैस के ऊपर। तो अब उसे एक नया विजन चाहिए। उस नए विजन में सबसे पहली चीज़ क्या है, डाइवर्सिफाई इट्स इकोनॉमी, के सबसे पहली चीज़ कि ये जो ऑयल बेस्ड इकोनॉमी है इसको चेंज किया जाए और मुख्तलिफ सेगमेंट्स के अंदर जो है वो इसे तकसीम किया जाए। इसके अंदर ही क्या करना है, इंडस्ट्रियलाइजेशन करनी है। कि अब इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब यही है कि उसने अपने मुल्क को इंडस्ट्री के ऊपर शिफ्ट करना है इस ऑयल इकोनॉमी को छोड़ के, और मुख्तलिफ इंडस्ट्री के ऊपर, टेक्नोलॉजी के ऊपर शिफ्ट करना है या टेक्नोलॉजी की इंडस्ट्री के ऊपर भी लेके जाना है। थर्ड क्या है, टूरिज्म एंड कल्चरल सेंटर बनना है सऊदीया ने, जिसके लिए आपको पता है पूरे का पूरा वो एक शहर बसा रहा है रेगिस्तान के अंदर कि जहां पे ट्रेन चलेगी और वो ट्रेन पूरे का पूरा शहर के अंदर घुमाएगी लोगों को, वहां पे बहुत ही थीम पार्क टाइप का कुछ होगा। तो बहुत सा उसने यानी कि इसके लिए कोशिश कर रहा है। तो ये जो सबसे मेजर है वो क्या है, टूरिज्म एंड कल्चरल सेंटर जो है वो सऊदी अरब बनना चाह रहा है मिडल ईस्ट के अंदर, जो इस टाइम पे जो है वो यू ए ई के पास जो है वो ये सारे का सारा मौजूद है कि वो जो है वो सेंटर है, कल्चरल सेंटर। फोर्थ है रोल इन middle east, कि सऊदीया चाह रहा है कि वो एक पॉजिटिव रोल प्ले करे मिडिल ईस्ट के अंदर, जो पहले भी कर रहा था लेकिन अब वो मजीद खुल के प्ले करना चाह रहा है अल्टीमेटली अपने इन गोल्स को अचीव करने के लिए। फाइव है pan Islamization in Middle East। अब चाहे ये कम हो लेकिन हम ये कह सकते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान जो कि एक यंग शख्स है, ठीक है, एक यंग प्रिंस है, अल्टीमेटली उनकी ये हो सकती है प्रायोरिटी कि भाई वो किस तरह से पैन इस्लामाइजेशन जो है वो क्रिएट करें, और ये जो मुसलमान आपस में तकसीम हुए हुए हैं सुन्नी और शिया की बिना पे, जिसका फ़ायदा थर्ड पावर्स ले रही हैं, उनको ख़त्म किया जाए। और सिक्स क्या है जी, reduce dependence on oil economy, कि अल्टीमेटली ये सारे स्टेप्स इसीलिए होंगे कि ऑयल इकोनॉमी जो है उसके ऊपर जो इन्हिसार है उस इन्हिसार को जो है वो कम किया जा सके, ठीक है। तो ये एक पिक्चर है सऊदीया की ट्वेंटी थर्टी के विजन की कि वो किस तरह से जो है वो इंडस्ट्रियलाइज करेगा और कल्चरल सेंटर बनाएगा सऊदी अरब को। अब देखिए इसके लिए उसे क्या चाहिए, अगर हम देखते हैं कि इसके लिए उसे क्या चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसके लिए उसे चाहिए अमन, कि अगर वो कल्चरल और टूरिज्म सेंटर बनना चाहता है। देखिए पाकिस्तान में बहुत सी ऐसी जगह हैं जो कि पूरी दुनिया में मौजूद नहीं, खास करके अपने टूरिज्म के हवाले से, लेकिन यहाँ पे अमन नहीं है, इस वजह से यहाँ पे हम टूरिज्म से वो पैसे जनरेट नहीं कर पाते जो करने चाहिए। तो इसका मतलब अमन सबसे इंपॉर्टेंट है जो कि विजिटर्स को खींचेगा जो यू ए ई के अंदर है। लेकिन यहाँ पे मिसाइल के अटैक्स की वजह से जो होती बागी हैं या ईरान के साथ राइवलरी की वजह से वो हालात नहीं बना पा रहा। और इसी तरह से जब हालात इर्द गिर्द के ममालिक के साथ ख़राब होंगे तो अल्टीमेटली आपका सारे का सारा फोकस जो है वो डिफेंस पे रहेगा, ना कि आप जो है वो अपना फोकस पॉजिटिव चीजों के ऊपर कर सके। तो सिर्फ डिफेंस के ऊपर रखेंगे जैसे पाकिस्तान ने किया सारा बजट डिफेंस में सब कुछ, तो फिर क्या होगा, फिर वही हालात हैं जो पाकिस्तान में बने हुए हैं वही वहां पे भी होंगे। और ये बात वो समझ गए। अब इसको अचीव कैसे करना था, how to achieve, कि सऊदीया ने ट्वेंटी थर्टी का विजन अचीव कैसे करना था। पहली बात क्या थी, ईरानियन सपोर्ट उसे हासिल करनी थी। क्यों? क्योंकि जब तक ईरानियन सपोर्ट नहीं होगी तब तक अमन तो आ ही नहीं सकता। तो सबसे पहला गोल अमन का है। इसका मतलब यह है ईरानियन सपोर्ट का पर्पस क्या है कि अमन होना चाहिए। दूसरा क्या है, पीस इन मिडिल ईस्ट, कि भाई जो बाकी हालात चल रहे हैं सऊदीया के, जो शाम के साथ हालात चल रहे हैं जो ख़राब हैं, ठीक है, इसी तरह से इराक के अंदर जो इशूज़ हैं या यमन के हैं वो ख़त्म होने चाहिए ताकि पीस वहाँ पर आ सके।
थर्ड क्या है, balance between geo strategic and geo economic alliances. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जियो स्ट्रेटेजिक का मतलब ये है कि पिछले कई सौ सालों से अमेरिका के साथ जो है उसका लिंक था, ठीक है, और खास करके अब जब सऊदीया बना उन्नीस सौ छब्बीस के अंदर, ठीक है, तो उसके बाद से क्या हुआ कि जो हम देखते हैं कि पूरे का पूरा उसका जो झुकाव था वो अमेरिका की तरफ था, तो जियो स्ट्रेटेजिक उसका एक अलायंस था। जियो इकोनॉमिक अलायंस की उसे जरूरत भी नहीं थी क्योंकि उसके पास ऑयल मौजूद था, लेकिन अब जो चाइना के साथ उसके ताल्लुकात बने हैं तो स्पेसिफिकली वो बने हैं जियो इकोनॉमिक अलायंस की वजह से, तो अब इसने इसको भी बैलेंस करना था। फोर्थ क्या है, चाइना वर्सेस यू एस ए, इनमें से आप बैलेंस भी करना था लेकिन किसी को एक को चूज भी करना था। इससे पहले अमेरिका के साथ था, लेकिन अमेरिका क्योंकि हमेशा हम जानते हैं गुड वेदर फ्रेंड्स है, वो अच्छे वक्तों का दोस्त है, बुरे वक्त में वो काम नहीं आता। दूसरा, उसने middle east में आग ही लगाने की कोशिश की है। अगर हम देखते हैं अमेरिका, उसने कोई पॉजिटिव रोल यहाँ पे प्ले नहीं किया, ईरान को जो है वो अकेला करके साथ में शिया सुन्नी की तकसीम करके, तो इसलिए अब चाइना को अमेरिका ने चूज, सॉरी सऊदी अरब है उसने चाइना को चूज किया, उसकी तरफ जाना बेहतर समझा। और फाइव है प्रमोट करना जियो इकोनॉमिक स्ट्रेटेजी चाइना के अंदर, यानी कि वो जो ट्वेंटी थर्टी का विजन है उसको अचीव करने के लिए ये प्रमोट करना। तो ये वो स्टेप्स थे जो कि अब उठाने थे सऊदी अरब ने विजन ट्वेंटी थर्टी को अचीव करने के लिए। अब हम देखते हैं इसने स्टेप्स क्या उठाए। अगर हम स्टेप्स देखते हैं कि अब ये तो विजन तो सेट हो गया कि ट्वेंटी थर्टी का विजन है, ठीक है जी, लेकिन अब इसके ऊपर अल्टीमेटली स्टेप्स भी उठाने थे और बहुत फास्टली हम देख लें कि middle east के अंदर बहुत ही फास्ट के तरीके से डेवलपमेंट्स हो रही हैं। तो स्टेप्स क्या उठाए, सबसे पहला स्टेप क्या है जी, सऊदिया टर्न टू चाइना, कि सबसे पहला काम उसने क्या किया, अमेरिका को छोड़ा या अमेरिका को साइड पे रखा और उसने अपना सारा फोकस किया चाइना की तरफ। क्यों चाइना की तरफ किया, वाई। अब इस वाई का जवाब लेते हैं कि भाई चाइना की तरफ क्यों, अब इतने सालों से अमेरिका की तरफ था तो क्या अमेरिका से वो फायदा हासिल नहीं कर सकता था जो वो चाहता था वो? तो इसका जवाब है नहीं। क्यों क्यों का जवाब यहां लेते हैं। नंबर वन क्या है जी, चाइना एंड सऊदीया रिलेशन जो है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो रहे हैं। इन कुछ टाइम्स के दौरान हमने देखा कि चाइना और सऊदीया के रिलेशंस जो हैं वो बहुत अच्छे जा रहे हैं बनिस्बत चाइना और अमेरिका के या फिर सऊदीया और अमेरिका के। Point number one. Point two क्या है, China's role in Middle East जो है, अगर उसकी हम बात करते हैं तो चाइना का जो रोल है middle east के अंदर वो हमने देखा वो बढ़ता जा रहा है, ठीक है, वो वक्त के साथ साथ बढ़ रहा है। जैसे अमेरिका को नफरत की निगाह से देखा जाता है middle east के अंदर, वैसे ही चाइना को जो है वो काफी ज्यादा सपोर्ट हासिल है middle east के अंदर। दूसरी दूसरा रीजन ये है। थर्ड क्या है, चाइनाज रोल इन ईरान, कि चाइना का ईरान के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ये जो बी आर आई है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, ठीक है, इसमें ईरान भी जो है वो शामिल है अल्टीमेटली। तो इसका मतलब ये है कि जो चाइना के जो ताल्लुकात है ईरान के साथ, वो वो ताल्लुकात हरगिज नहीं जो अमेरिका के हैं, क्योंकि अमेरिका के तो ईरान के साथ ताल्लुकात है ही नहीं, तो अमेरिका ईरान की बात किस लिए मानेगा। तो वहीं पर चाइना के साथ ताल्लुकात हैं तो अल्टीमेटली वो उसकी मान सकता है, ये सोचा सऊदी अरब ने। फोर्थ क्या है, China's role in international politics and economy, के चाइना का जो बढ़ता हुआ रोल है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर, जिसे हम कह रहे हैं न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो बनने जा रहा है एक, कि पुराना वर्ल्ड ऑर्डर क्या था, यहां पे एक मिनट के लिए उसको भी डिस्कस कर दें। पुराना वर्ल्ड ऑर्डर ये था, देखिए नाइनटीन फोर्टी फाइव के अंदर वर्ल्ड वॉर सेकंड जो है वो ख़त्म हो गई, ठीक है। उसके बाद दो ब्लॉक्स में दुनिया तकसीम हो गई। एक ब्लॉक जो था वो यू एस एस आर का था, सोवियत यूनियन का यानी रशिया का, और दूसरी साइड पे अमेरिका का ब्लॉक था। तो यहाँ पे जो है वो मोनोपोली की वॉर स्टार्ट हो गई और ये वॉर तकरीबन अगले पचास साल चली। और नाइनटीन नाइंटी वन के अंदर जो है जब सोवियत यूनियन टूटा तो उसके नतीजे के तौर पर क्या हुआ कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर सामने आया, जिसमें अमेरिका जो है वो दुनिया के अब्बा जी बन के सामने आए और उन्होंने दुनिया के ऊपर रूल किया कि जिस जिसको अमेरिका ने कहा वो अच्छा है तो वो अच्छा हो गया, जिसको उसने कहा बुरा है तो वो बुरा हो गया। लेकिन अब जो है अब हमने फिर से देखा कि दोबारा से कोल्ड वॉर के हालात बन रहे हैं और अमेरिका की वही ताल्लुकात जो है वो अब पैदा हो रहे हैं चाइना के साथ, ठीक है, क्योंकि चाइना जो है अपनी इकोनॉमी के लिहाज से एक टफ टाइम दे रहा है अमेरिका को। तो ऐसे में जो है अब न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में हम देख रहे हैं कि चाइना आगे बढ़ रहा है, तो इसका मतलब यह है कि अगर आने वाले दस सालों में चाइना जो है वो दुनिया को लीड करता है तो अल्टीमेटली ये न्यू वर्ल्ड ऑर्डर होगा जिसको चाइना लीड करेगा, ना कि अमेरिका, ठीक है। ये बात समझ के यहाँ पे तो इसलिए चाइना का जो रोल है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर और प्लस दुनिया की इकोनॉमी के अंदर, कि वो दुनिया के तकरीबन एक सौ अड़सठ कंट्रीज में जो है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इन्वेस्ट कर रहा है, तो आप अंदाजा कर लें कि उसका जो विजन है वो कितना बड़ा है। तो इसलिए जो है और साथ में ईरान और चाइना का जो रिलेशन है वो भी बहुत स्ट्रांग है। तो इसलिए सऊदी अरब जो है वो क्या सोचता है कि जो चाइना है उसके लिए बहुत आसान है ईरान से गारंटी लेना, ठीक है, यानी कि चाइना जो है वो सऊदीया के नज़दीक ज़्यादा एक्सेप्टेबल है बजाय इसके कि वो अमेरिका की बात करे, क्योंकि अमेरिका तो ईरान से बहुत दूर है। इसलिए सऊदी अरब को ये भी पता है कि अगर चाइना बीच में पड़ेगा तो अल्टीमेटली ईरान को मानना ही पड़ेगा। बात समझ रहे हैं ना कि अगर अमेरिका पड़ेगा फिर तो अमेरिका पहली बात यह कि वो कभी दोस्ती करवाएगा ही नहीं, लेकिन चाइना तो ये चाहता है अपने लॉन्ग टर्म गोल के लिए, इसलिए जो है फिर चूज किया गया चाइना को इंस्टेड ऑफ अमेरिका। बात समझ आ गई कि यहाँ पे इस वाई का हम जवाब ले रहे हैं कि सऊदीया क्यों गया जो है वो चाइना के पास। यहाँ पे ये पिक्चर देखिए जिसमें जो है वो प्रिंस बैठे हुए हैं, सऊदी प्रिंस, और साथ में अमेरिका के जो है वो सॉरी चाइना के जो प्रेसिडेंट बैठे हुए हैं। तो ये काफ़ी जो है वो वायरल पिक्चर है एक। अब इसमें हम देखते हैं कि जो जी का विजिट है, जो चाइनीज प्रेसिडेंट हैं उनका जो विजिट है सऊदीया का, वो होता है जी सात दिसंबर दो हज़ार बाईस को, ठीक है, सात दिसंबर दो हज़ार बाईस को विजिट होता है। और इसमें जो है वो मोहम्मद बिन सलमान जो हैं वो और साथ में जो डिस्कस करते हैं कि भाई हमें जो है मोहम्मद यानी मोहम्मद बिन सलमान की उनकी अपनी कोशिश थी, अपनी एफर्ट्स थी कि भाई हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारे जो ताल्लुकात हैं ईरान के साथ वो बेहतर हो जाएं, हम हालात को बेहतर करना चाहते हैं। अब जो चाइनीज़ प्रेसिडेंट हैं वो तो ऑलरेडी ये पहले से चाहते थे, ठीक है, क्योंकि वो तो चाहते थे एक ऐसा ऐसा इन्वायरमेंट बने जहाँ पे जो है उनका विजन जो ट्वेंटी फोर्टी नाइन है वो जल्दी से जल्दी अचीव हो सके, जहाँ पे दुश्मनी कोई गुंजाइश नहीं है, ठीक है, वो तो एक आइडलिस्ट अप्रोच है। तो इसलिए जो है उनकी भी ये कोशिश थी। तो ऐसे में उन्होंने खुद भी जो है इसके ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा फिर फोकस किया कि हाँ भाई इनके हालात जो है बेहतर करवाए जा सकते हैं। तो ऐसे में जो ईरानियन है प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसानी जो है बीजिंग में फरवरी दो हज़ार तेईस के अंदर उनकी मुलाकात होती है चाइनीज़ प्रेसिडेंट से, यानी पहले दिसंबर दो हज़ार बाईस के अंदर सऊदीया के प्रिंस से मुलाकात होती है इनकी जो चाइनीज प्रेसिडेंट हैं। उसके बाद फिर जो ईरान है उसके प्रेसिडेंट की मुलाकात फरवरी दो हज़ार तेईस के अंदर होती है, कहां पे जी? बीजिंग के अंदर। और वहां पे ये सारे का सारा जो है डिस्कस किया जाता है कि भाई कैसे जो है हालात को ठीक किया जाए। अब ईरान भी मजबूर था, अल्टीमेटली उसकी इकोनॉमी इतनी नीचे जा रही है, तो वो भी अब चाहता है कि हालात को ठीक किया जाए। तो ऐसे में यहाँ पे जो पर्सनल रोल प्ले किया जी ने वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनकी जो पर्सनल दिलचस्पी थी कि मिडिल ईस्ट के अंदर किस तरह से अमन आए और ज़्यादा से ज़्यादा जो है इनको फ़ायदा हो सके, मिडिल ईस्ट को फ़ायदा हो सके, तो इसलिए फिर यहाँ पे जो नेगोशिएशंस हुई वो बहुत ही प्रोडक्टिव हुई और मैसेजेस दोनों साइड से कन्वे किए गए और बीच में जो सालसी का किरदार था वो अल्टीमेटली चाइना ने या चाइनीज प्रेसिडेंट ने खुद जो है वो अदा किया। अब इसकी वजूहात क्या है, यानी वजूहात का मतलब यह है कि चाइना ऐसा क्यों चाहता है कि मिडिल ईस्ट के अंदर अमन आए जो अमेरिका नहीं चाहता। रीजन नंबर वन क्या है, China's vision of twenty forty nine की जो बी आर आई है चाइना का, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, जिसमें वो एक सौ अड़सठ कंट्रीज के अंदर जो है वो इन्वेस्टमेंट करेगा। तो ये उसका विजन है कि वो एक सौ साल, क्योंकि चाइना दस सॉरी नाइनटीन फोर्टी नाइन के अंदर जो है वो आज़ाद हुआ, तो अब वो ये चाहता है ट्वेंटी फोर्टी नाइन के अंदर वो वही चाइना बन जाए जो पहले था। ये सी पैक के अंदर ऑलरेडी मैं डिटेल से डिस्कस कर चुका हूँ। तो ये उनका विजन है। दूसरा क्या है, चाइना यू एस राइवलरी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है कि चाइना ही चाहता है कि वो दुनिया का लीडर बने, ना कि अमेरिका बने। थर्ड क्या है, चाइना सऊदिया और चाइना ईरान जो रिलेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि चाइना जो है वो सऊदिया के अंदर भी इन्वेस्टमेंट कर रहा है और इसके साथ साथ ईरान के अंदर भी उसकी इन्वेस्टमेंट मौजूद है, तो वो चाहता है कि उसकी इन्वेस्टमेंट जो है वो मजीद बढ़े यहाँ पे। तो ये हमें कॉजेज देखने को मिलते हैं। अब डील के अकॉर्डिंगली क्या हुआ, अब डील हो गई। अब जैसे मैंने कहा कि दिसंबर में जो है वो मुलाकात होती है सऊदी अरब के अंदर चाइनीज प्रेसिडेंट के साथ, और इस तरह से फरवरी के अंदर जो है मुलाकात होती है जी ईरानियन प्रेसिडेंट के साथ चीन के अंदर। तो अब वहां पे क्या डिसाइड होता है, यानी कि उन मीटिंग्स के अंदर क्या डिसाइड होता है, डील क्या होती है। डील क्या होती है जी, नंबर वन डील है जी reopen embassies Tehran in Riyadh. Riyadh के अंदर, ठीक है, सऊदी अरब के अंदर और तेहरान के अंदर क्या होगा, अपनी एम्बेसीज को दोबारा से खोला जाएगा। सबसे पहली डील ये होती है, यानी ताल्लुकात को बहाल किया जाएगा। अब यहाँ पे ये पिक्चर आप देखिए कि ये दो हज़ार पंद्रह सोलह की पिक्चर है कि जिस टाइम पे जो है वो ईरान के अंदर जो सऊदी एम्बेसी थी उसको आग लगा दी गई थी, ठीक है, और कुछ लोगों ने जो है मॉब ने जो है वो आग लगाई थी, यहाँ पे इनके हालात खराब हो गए थे। तो ये यहाँ पे दोबारा से एम्बेसीज को रीओपन करने का कहा गया। नेक्स्ट है जी सऊदिया अपनी जो है वो सपोर्ट करेगा एंड, अब अपनी सपोर्ट एंड किसको करेगा, ईरानियन इंटरनेशनल टेलीविजन चैनल को, जो कि सपोर्ट करता है किसको, बागियों को आप कह सकते हैं, या या जो ईरान के अगेंस्ट, तेहरान के अगेंस्ट में है, ठीक है, जो तेहरान को ये ठहराता है जिम्मेदार, रिस्पॉन्सिबल इन सारे हालात का, या खास करके ये जो हालात यहाँ पे ईरान की सऊदी अरब की एम्बेसी के अंदर बने, ठीक है, यानी कि सऊदिया अपनी जो सपोर्ट है एंटी ईरान लोगों की वो खत्म करेगा, बात समझ रहे हैं। दूसरा यहाँ पे होता है। थर्ड क्या है जी, बोथ जो है वो uphold April twenty twenty two ceasefire Yemen के अंदर, कि जो यमन के अंदर इन्होंने जो दो हज़ार बाईस का एक एग्रीमेंट किया हुआ था कि भाई उन्होंने सीज फायर करना है, वो जो जंगबंदी की हुई है उसी को उसी तरह बरकरार रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है जी, बिगिन करेंगे peace agreement to end the civil war in Yemen, कि यमन के अंदर ये जो वॉर चल रही है, प्रॉक्सी वॉर है ईरान के और सऊदी अरब की, इसको खत्म करेंगे, ये एग्रीमेंट यहां पे होता है। सेवन क्या है, ईरान जो है वो स्टॉप करेगा क्या cease supply to Houthi rebels in Yemen, कि वो जो असलाह की जो सप्लाई कर रहा है होती बागियों को, जो शिया बागी हैं यमन के अंदर, उनको जो असलाह की सप्लाई है वो भी ख़त्म करेगा ईरान, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट है जी enhance economic and diplomatic ties with Iran and G C C countries, कि भाई दोबारा से क्या होगा कि जो ईरान के साथ जो ताल्लुकात ख़राब हुए हुए हैं उनको बेहतर किया जाएगा और जो जी सी सी कंट्रीज हैं ईरान उनके साथ ताल्लुकात बिल्ड करेगा। यानी कि एक दूसरे के साथ जो जितने भी ममालिक छोटे छोटे यहाँ पे हैं, जो जिनको उन्होंने ब्लॉक बनाया हुआ है, कुछ ममालिक को ईरान ने ब्लॉक बनाया हुआ है, कुछ को सऊदीया ने ब्लॉक बनाया हुआ है, तो उनको ख़त्म करेंगे और उन सब के साथ जो है वो ताल्लुकात को बेहतर करने की कोशिश करेंगे। नंबर नाइन है design new regional security framework for peace, क्योंकि इससे पहले जो रीजनल फ्रेमवर्क था उसको लीड कर रहा था सऊदी अरब, वो अपनी तरफ से लीड कर रहा था, जिसमें हमने देखा कि यहाँ पे जो है हमारे भी जो एक्स आर्मी चीफ है उन्होंने वहाँ पे रोल प्ले किया, पैंतीस ममालिक की जो उन्होंने बनाई हुई थी एक आर्मी उसको सपोर्ट कर रहे थे जो ईरान के अगेंस्ट में थी, लेकिन उसको अब खत्म करके न्यू रीजनल जो है सिक्योरिटी फ्रेमवर्क होगा जो कि पूरे middle east के लिए जो है काम करेगा, ना कि जो है वो सऊदी अरब के लिए या ईरान के लिए। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है क्योंकि असल इशू यहीं पे था। और नंबर टेन क्या है जी, चाइना काम करेगा ऐसे ऑब्जर्वर, यानी ये जो पॉइंट्स हो गए अब अल्टीमेटली ये पॉइंट्स कैसे पूरे होंगे और कौन जो है अपनी तरफ से जो है वो सही काम कर रहा है कौन नहीं कर रहा, तो चाइना जो है वो सालसी के तौर पे अपना रोल प्ले करता रहेगा और देखता रहेगा कि कहाँ कहाँ पे जो है वो गलतियां हो रही हैं उनकी इस्लाह की जाए। तो ये इस डील के अकॉर्डिंगली तय किया गया, जिसमें से आधी चीज़ें बहुत तेज़ी से हो चुकी हैं, जी हाँ हो चुकी हैं। अब हम अगर बात करते हैं नेक्स्ट, तो हम देखते हैं जी एक्सपेक्टेड रिजल्ट फ्रॉम डील, कि इस रिजल्ट्स जो है वो क्या निकल रहे हैं इस डील से। ये जो बातें की गई सारी की सारी, इनसे जो है वो अब रिजल्ट्स क्या निकलने थे कि क्या हो सकता था नेक्स्ट। ये आप यहाँ पिक्चर भी देख रहे हैं, बड़ी वायरल पिक्चर है ये भी, ठीक है। तो इसमें क्या हो सकता है जी, नंबर वन है Iran end their isolation in Middle East, के सबसे पहला काम क्या होगा कि ईरान जो है जिसको सऊदी अरब ने अकेला किया हुआ है, तनहा किया हुआ है, और वो अमेरिका की जो है वो सैंक्शंस भी बर्दाश्त कर रहा है बेचारा, तो वो उसकी जो आइसोलेशन है, तन्हाई है middle east के अंदर, वो खत्म हो जाएगी। सबसे पहली बात ये एक्सपेक्टेशन है। दूसरी क्या है, promote relations with Arab and G C C countries, और ईरान के जो ताल्लुकात स्टॉप हुए हुए हैं जी सी सी कंट्रीज के साथ यानी अरब ममालिक के साथ, वो दोबारा से बहाल होंगे, तो अल्टीमेटली ट्रेड बहाल होगी, रिलेशंस बहाल होंगे, कल्चरल सिस्टम बहाल होंगे, ये बहुत बेहतर है, ये एक्सपेक्टेशंस हैं, ठीक है, या आहिस्ता आहिस्ता होंगी। थर्ड है improve their economy, Saudia will invest in Iran, कि ईरान जो है उसकी इकोनॉमी अल्टीमेटली जो सैंक्शंस के अंदर है, जो अमेरिका की पाबंदियों के अंदर है या वेस्ट की पाबंदियों के अंदर है, वो खत्म होंगी, या वो वो खैर उस साइड से वो खत्म नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पे इन्वेस्टमेंट हो सकती है कि सऊदीया ने ये बात कही है कि अगर हमारे हालात बेहतर हो जाते हैं तो हम अल्टीमेटली ईरान के अंदर जो है वो इन्वेस्टमेंट भी करेंगे, तो उससे इसकी इकोनॉमी को फायदा होगा, दोनों की इकोनॉमी को। नंबर फोर क्या है, फेस अमेरिकन सैंक्शंस इजीली, के ईरान जो है वो जो पाबंदियां लगी हुई हैं अमेरिका की तरफ से उनको ईजीली जो है वो फेस कर सकेगा, जो अभी बहुत मुश्किल है। नंबर फाइव क्या है? Counter Israeli threat in the region. इसके साथ साथ जो इसराइल का थ्रेट है कि इसराइल की जो पावर बढ़ती जा रही है रीजन के अंदर, उसका सबसे बड़ा खतरा ईरान के लिए ही था, ठीक है। ईरान को इसीलिए एटमी प्रोग्राम नहीं बनाने दिया गया, तो अल्टीमेटली वो उसको काउंटर करने में आसानी होगी। तो इसलिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम किसको होगा इस डील का? अमेरिका को। और दूसरी साइड पर जो है वो उससे बड़ा प्रॉब्लम किसको होगा? इसराइल को, क्योंकि इसराइल कभी भी नहीं चाहता कि कोई ऐसी डील साइन हो सके जिसमें जो है वो सऊदी और ईरान एक हो जाए, ये कभी वो नहीं चाहता, लेकिन ऐसा हो रहा है। अब देखते हैं इसके लिए वो क्या करता है। अगर हम बात करते हैं इन the past के माजी में क्या हुआ, इसके बरक्स माजी में देखिए होता ये रहा कि दो हज़ार पंद्रह में ईरान की जो प्रायोरिटी थी जब ये डील साइन हुई अमेरिका और वेस्ट के साथ, ठीक है, यानी एक साइड पे अमेरिका और वेस्ट था और दूसरी साइड पे जो है वो ईरान था, और इनके अगेंस्ट जो है वो क्या था जी, इनके अगेंस्ट सऊदी अरब था। तो ईरान की ये कोशिश थी कि वो किसी तरह से अपने रिलेशंस को बेहतर कर सके, किसके साथ? यूनाइटेड स्टेट्स के साथ और यूरोपियन पावर्स के साथ, अप, ना के या बजाय इसके कि वो अपने नेबर्स के साथ अपने हालात को बेहतर करता, क्योंकि उसे पता था यहाँ पे तो इतना बड़ा जो है सऊदी अरब ने रिफ्ट क्रिएट किया हुआ है, यहाँ पे हालात ठीक नहीं हो सकते। इसलिए ईरान की ये कोशिश थी दो हज़ार पंद्रह में कि भाई वो किस तरह से अपने हालात को अमरीका और वेस्ट के साथ ठीक करे ताकि उसकी इकोनॉमी बेहतर हो सके। इसीलिए जो उस टाइम पे इलेक्शंस भी हुए थे तो उसमें जो प्रो अमेरिका ग्रुप था उसको, या जो यंगस्टर्स का ग्रुप था जो चाहते थे पाबंदियां खत्म हो, ईरान आगे बढ़े, उनको ज्यादा वोट मिले थे, ठीक है। तो ये पुरानी स्ट्रेटेजी थी ईरान की, जो कि अब जो है हम ये देख रहे हैं वो टोटली बदल चुकी है। अब रिजल्ट की अगर हम बात करते हैं उस टाइम पे, यानी दो हज़ार पंद्रह के अकॉर्डिंगली जो चीज़ें साइन हुई या जो ईरान का जो अमेरिका के साथ झुकाव था उसका क्या रिजल्ट निकला था। उस रिजल्ट ये था कि जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव एक्शन प्लान जो है वो बना था, ठीक है जी, यानी जे सी पी ए जो है ये इस नाम से ये एक एक्शन प्लान बना था, जिसका पर्पस क्या था कि ईरान को न्यूक्लियर डील से बाहर लेके आना, ठीक है, और उस न्यूक्लियर डील से बाहर लेके आने में यूनाइटेड स्टेट्स जो और उसके साथ साथ जो परमानेंट मेंबर्स थे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के जो पांच परमानेंट मेंबर्स हैं, प्लस जो है वो जर्मनी ये शामिल था, क्योंकि वो भी पावर है। तो अल्टीमेटली इन ममालिक ने जो है ये सारे का सारा मिलके ईरान को काउंटर किया और उसे कहा कि भाई तुम अपना जो एटमी प्रोग्राम है उसको खत्म कर दो, अगर तुम उसे खत्म करोगे तो उसके बदले में हम जो है वो तुम पे पाबंदियां कुछ कम कर देंगे, ठीक है। और ईरान इस बात पर मान भी गया था। तो इनका पर्पस क्या था, कर्टेल करना ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को और कुछ उनके लिए ईरान के लिए रिलीफ लेके आना। लेकिन फिर इसके बाद क्या हुआ कि ये तो तय हो गया, ईरान भी मान गया, लेकिन अमेरिका हम जानते हैं कि उसको किसी हाल में खुश नहीं होता। तो डील के रिजल्ट क्या निकले, रिजल्ट ये निकले कि जो ट्रंप साहब हैं, डोनाल्ड ट्रंप जो हैं, उन्होंने विड्रॉ कर लिया अमेरिका की सपोर्ट को जे सी पी ओ से दो हज़ार अठारह के अंदर। यानी कि ये जो डील थी जो ईरान के हक में थी, उसमें क्या हुआ कि अमेरिका जो है वो पीछे हट गया। अमेरिका ने कहा भाई हम इस डील का हिस्सा नहीं है, क्योंकि ईरान जो है फिर भी वो काम कर रहा है खुफिया तौर पर, ये वो आगे पीछे बहाने हीले करके वो पीछे हट गया। तो इसका मतलब फिर भी ईरान को तो कोई फायदा नहीं हुआ इससे। तो इसमें क्या हुआ, उसके बाद फिर क्या हुआ कि दो हज़ार उन्नीस में जो है वो ईरानियन अटैक हुआ सऊदी अरब की ऑयल फैक्ट्रीज के ऊपर, तो हालात मजीद जो है वो खराब हो गए। दूसरा, अमेरिका इसलिए भी पीछे हटा क्योंकि जो सऊदी अरब है वो हरगिज नहीं चाहता था कि भाई किसी तरह से अमेरिका और ईरान जो है उनके ताल्लुकात थोड़े बेहतर हो सके। तो सऊदी अरब ने भी यहाँ पे नेगेटिव रोल प्ले किया था माजी के अंदर, ठीक है, माजी के अंदर ये रोल प्ले हुआ जिसकी उसे कीमत भी जो है वो झुकानी पड़ी थी दो हज़ार उन्नीस में, और वक्तन फ़वक्तन भी झुकानी पड़ी। तो इसका मतलब वो जो एक डील थी दो हज़ार पंद्रह की, उसको कोई फ़ायदा नहीं हो सका या माजी में। तो इसीलिए फिर ईरान ने क्या किया, ईरान चेंज इट्स फोकस, और ईरान ने क्या किया, अपनी तवज्जो हटा दी कि भाई अमेरिका मेरे किसी काम का नहीं है, और उसने एम्फेसिस दिया किस चीज़ के ऊपर, improving relations with neighbour and regional trade, कि उसने कहा कि भाई मुझे ना वेस्ट कोई फायदा दे सकता है, ना अल्टीमेटली मुझे अमेरिका कोई फायदा दे सकता है, मुझे मेरे पड़ोसी ही फायदा दे सकते हैं। इसलिए बात यह है कि अपने पड़ोसियों के ऊपर फोकस किया जाए, उनके ऊपर एनर्जीज वेस्ट न की जाए। तो यहां पे ईरान ने अपनी पॉलिसी को दो हज़ार उन्नीस के बाद से चेंज कर लिया, या दो हज़ार सत्रह जब ये अमेरिका निकला यहां दो हज़ार अठारह में जब उसने इस पॉलिसी को चेंज किया तो अल्टीमेटली उसने भी अपनी पॉलिसी को चेंज कर लिया। तो अब वो भी खुद देख रहा था कि रीजन के अंदर उसकी जो है वो किसी तरह से दोबारा से हालात बेहतर हो सके। इसीलिए उसने क्या किया, ईरान ने क्या किया कि दो हज़ार बाईस के अंदर यू ए ई के साथ, कुवैत के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस को दोबारा से बहाल किया। ये दोनों कुवैत और यू ए ई जो है फिलहाल सऊदीया को ज़्यादा सपोर्ट कर रहे थे, उनके हालात जो है वो ख़राब थे ईरान के साथ। तो अल्टीमेटली इसने दो हज़ार बाईस में ईरान ने इन कोशिशों के तहत कि रीजनल अप्रोच को बढ़ाया जाए, तो उसने अपने हालात जो है वो बेहतर किए इन दोनों ममालिक के साथ। तो इससे क्या हुआ कि एक ट्रू ओपनिंग हुई अरब वर्ल्ड की, यानी और ख़ास करके अब जो ओपनिंग हो रही है, ठीक है, जिसमें बहरीन और इजिप्ट भी शामिल हैं, क्योंकि ये भी सऊदी ब्लॉक का हिस्सा है अल्टीमेटली। लेकिन अब ये जो हालात बन रहे हैं, इससे क्या हो रहा है कि जो अरबों की दुनिया है, यानी मिडिल ईस्ट के अंदर जो हालात बने हुए हैं अल्टीमेटली वो बहुत बुरे हैं पिछले कई दहाइयों से, पिछली कई दहाइयों से मैं ये बात कह रहा हूं, ठीक है, बहुत बुरे हैं और वो मजीद बुरे होने की यही कहा जा रहा था कि मजीद बुरे होंगे वहां पे, क्योंकि अमेरिका का रोल बहुत नेगेटिव था और इसराइल का। लेकिन अब क्या हो रहा है कि ये चीज़ें बता रही हैं कि अरब में दोबारा से चीज़ें जो है वो रिवाइवल की तरफ जा रही हैं, बेहतरी की तरफ जा रही हैं। अब अगर हम देखते हैं कि saudia Iran के जो रिलेशंस हैं उसमें यू एस सऊदी रिलेशंस जो हैं वो अगर हम देख रहे हैं कि पहले टाइम पे क्या था कि यू एस जो है उसके रिलेशंस थे सऊदी अरब के साथ बहुत स्ट्रांग, तो अब सऊदी और ईरान के रिलेशन अल्टीमेटली बिल्ड हो गए हैं। तो इसका मतलब यह है कि अब सऊदी अरब के और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो होंगे ख़राब, ठीक है, वो क्या होंगे ख़राब, क्योंकि ये शर्त है, अल्टीमेटली ये शर्त है, क्योंकि अमेरिका ये कभी चाहता नहीं है। तो इसलिए सऊदीया और यू एस के जो रिलेशन है उसे हम कह सकते हैं हिस्टोरिक लो है, कि तारीख की सबसे ख़राब हालत जो है अमेरिका की और सऊदीया के जो हालात हैं। तारीख का मतलब ये है कि उन्नीस सौ छब्बीस में जब यहाँ पे ओटोमान एम्पायर का मुकम्मल खात्मा हुआ, उसके बाद यहाँ पे जो है सऊद शाह सऊद की हुकूमत यहाँ पे स्टार्ट हुई, तो एक नई डायमेंशन बनी। तो अल्टीमेटली उससे हम कह सकते हैं सौ साल में जो है ये सबसे लो सतह पे जो है वो ताल्लुकात अगर अमरीका के और सऊदीया के आए हैं तो वो अभी आए हैं, लेकिन जो कि फ़ायदा दे रहे हैं सऊदीया को रीजनली। तो Saudia does not believe that Washington has a clear plan for regional security. क्यों?
क्योंकि सऊदीया जो है उसको ये बात, अब इस बात का यकीन नहीं है, सौ साल में उसने देख लिया ना, उसे पता है कि भाई यहाँ पे जो middle east है, middle east की सिक्योरिटी का कोई प्लान नहीं है, वो डिफेंस की डील्स करता रहेगा और करवाता रहेगा, उसके नतीजे के तौर पे यहाँ पे पीस कभी नहीं आ सकता। क्योंकि देखिए जब आप जो है वो एग्रेसिव अप्रोच के तहत आगे बढ़ेंगे तो अल्टीमेटली क्या होगा, पीस तो आएगा नहीं, वहां पर जो है जंगें लगी रहेंगी। लेकिन जब आप जो है वो ये एग्रेसिव अप्रोच, या इसको इंटरनेशनल रिलेशन में रियलिस्ट अप्रोच भी कहा जाता है, ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं I R के अंदर, ठीक है। तो ये रियलिस्ट अप्रोच अप्रोचेज हैं जिसमें हम डिफेंस को जो है वो आगे रखते हैं। लेकिन आइडियलिस्ट अप्रोचेज क्या कहती हैं कि भाई दुनिया को जो है वो आप ट्रेड के थ्रू, बिजनेस के थ्रू आगे बढ़ाओ और अमन और खुशहाली को आगे लेके जाओ। तो अब सऊदीया क्या कर रहा है, वो अपनी कोशिशें कर रहा है कि वो बैलेंस अप्रोच रखे, गो कि वो बैलेंस नहीं रही, क्योंकि ये जो डील्स हुई हैं इसमें अमेरिका ने ये बात तो कही है सरेआम कि भाई मैं खुश हूं कि जो यमन के हालात जो हैं, यमन में सऊदी अरब के जो हालात हैं वो ठीक हो गए हैं, ये अच्छी बात है, लेकिन दरपर्दा वो इससे बहुत ज़्यादा खफा है। ये हम जानते हैं कि दरपर्दा वो इससे बहुत ज़्यादा खफा है कि ऐसा क्यों हो गया, क्योंकि वो तो अपने आप को अबू ही समझता था middle east का, लेकिन उसे बताए बिना अगर एक बात हो गई चोरी छुपे तो अल्टीमेटली उसका खफा होना बनता भी है बेचारे का, तो इसलिए वो बड़ा खफा है। लेकिन सऊदीया फिर भी कोशिश कर रहा है कि एक बैलेंस रखा जाए, ठीक है ठीक है, एक बैलेंस रखा जाए चीन के साथ कि इकोनॉमिक अपने रिलेशंस जो हैं उसके, और दूसरी साइड पे जो डिफेंस या स्ट्रेटेजिक जो हालात है उसके अमेरिका के साथ, इन दोनों को बैलेंस करके चला जाए। इसीलिए वो ये चाहता है कि इसराइल के साथ भी उसके ताल्लुकात बिल्ड हो, ठीक है, क्योंकि वो जंग किसी से नहीं चाहता, तो जंग नहीं चाहता तो अल्टीमेटली वो चाहेगा कि इसराइल के साथ उसके हालात खराब ना हो। तो सऊदीया क्या कर रहा है, डिफेंस टाइज को जो है वो यू एस के साथ रखना चाह रहा है, क्योंकि सऊदीया को पता है कि अमेरिका से जो है उसे बहुत फायदा हो सकता है डिफेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, और सऊदीया कभी भी ऐसा हरगिज़ नहीं होगा कि अब वो क्योंकि आइडलिस्ट अप्रोच की तरफ चला गया तो वो ये सोच ले कि रीजन के अंदर से कोई खतरा नहीं रहा, बल्कि अब वो इसको और ज़्यादा तवज्जो से करेगा, जिसके लिए उसे अमेरिका की जरूरत होगी। दूसरा क्या है, इकोनॉमिक टाइज विद चाइना, कि उसे ये भी पता है कि उसका आने वाला फ्यूचर जो है वो ऑयल पे नहीं है, तो अल्टीमेटली उसे चाइना के साथ अपने ताल्लुकात को बनाना पड़ेगा। तीसरा क्या है, रिड्यूसिंग टेंशन्स विद तेहरान, कि तेहरान के साथ जो उसके हालात ख़राब हैं उनको वो ख़त्म करेगा, और उसने ख़त्म कर भी दिया, और आप देख लें कि अब उनके जो हालात मज़ीद बेहतर हो रहे हैं। शाम के साथ भी सऊदी अरब ने जो है हालात अपने रिलेशन जो है उसको दोबारा से बिल्ड कर दिया है। ये हम देख रहे हैं बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं। अब अगर हम देखते हैं जी ब्रॉड नेटवर्क ऑफ पार्टनर्स, अगर हम देखते हैं कि हमें क्या देखने को मिलता है कि ये एक ब्रॉडर जो है वो हम चीज़ें अगर देखने को मिलती हैं तो उसमें क्या हमें देखने को मिलता है। देखिए China, Israel, United States, Iran, Syria और टर्की, अगर हम यहां देखते हैं तो ये लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी की तरफ एक यानी हमें एक कदम देखने को मिलता है। गो कि एक बैलेंस अप्रोच है, लेकिन क्योंकि हम ये जानते हैं कि चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स कभी भी एक नहीं हो सकते क्योंकि उनके इंटरेस्ट सेम है, तो अल्टीमेटली उनके लिए बहुत मुश्किल है कि वो अपने आप को जो है वो बराबरी में रख सकें। लेकिन अब ऐसे में जो है वो चाइना की जो कोशिश है वो पूरी कोशिश है कि वो किसी तरह से इकोनॉमी में जो है वो अपने आप को बेहतर करे और मजीद आगे लेके जाए, लेकिन उसे पता है कि डिफेंस भी जो है वो उसे साथ लेके चलेगा तभी उसका जो है वो हालात बेहतर होंगे। तो सऊदी अरब की जो पूरी कोशिश है वो सऊदी अरब की कोशिश क्या है कि वो सबको लेके साथ चले, ताकि पीस आ सके यहाँ पे। देखिए सऊदी अरब, ये यहाँ पे इस जगह पे अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे हमें ये middle east और यहाँ पे सऊदी अरब हमें देखने को मिलता है। तो ये चाहता है कि इस साइड पे भी पीस हो, इस साइड पे पीस हो, यहाँ पे पीस हो, ताकि वो सुकून से जो अपना ये विजन ट्वेंटी थर्टी उसको लेके जा सके। इसीलिए वो चाइना के साथ भी चाहता है हालात ठीक हों, ईरान के इसराइल के साथ भी चाहता है, यूनाइटेड स्टेट्स के साथ भी वो बैलेंस रख रहा है। इसी तरह से ईरान और सीरिया जो एक ब्लॉक का हिस्सा थे उनके साथ भी हालात ठीक किए, और साथ साथ टर्की के साथ भी हालात ठीक किए, जो कि कमाल खशोगी जो है वो आपको पता है जो है वो जर्नलिस्ट कत्ल हुआ तो उसकी वजह से हालात खराब हुए, तो अब वो भी ठीक हो रहे हैं। तो लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी के लिए इन सब के साथ हालात का ठीक रखना सऊदी अरब के लिए मजबूरी है। इसीलिए दो हज़ार बाईस में उसने टर्की के साथ भी अपने हालात को दोबारा से नॉर्मल करने की कोशिश की और अब मजीद वो बेहतर हो रहे हैं, ठीक है जी, वो मजीद बेहतर हो रहे हैं, हालांकि टर्की एक दूसरे ग्रुप का हिस्सा बन रहा था। तो इसी तरह से इसराइल के साथ जो है वो डील चल रही है, बायलैटरल एग्रीमेंट्स की डील चल रही है, और ये जो बायलैटरल एग्रीमेंट्स की डील है ये मिलिट्री डील हरगिज नहीं है, ठीक है, क्योंकि सऊदी अरब ये कभी नहीं चाहता, जो पहले कोशिश की जा रही थी आई टू you to के अंदर, ठीक है, कोशिश की जा रही थी कि सऊदी अरब को जो है वो इसराइल के साथ शामिल कर दिया जाए और इससे क्या होगा, यू ए ई और सऊदी अरब एक साइड पर हो जाएंगे तो हम जो है वो ईरान के खिलाफ एक जो है वो मुश्तरका फ्रंट खड़ा कर देंगे। लेकिन ऐसा जो है वो मुस्लिम दुनिया को तकसीम करने वाली बात थी, तो इसलिए सऊदी अरब उसकी तरफ नहीं जा रहा कि अपने ही किसी मुसलमान मुल्क के खिलाफ वो खड़ा हो सके, बल्कि वो बायलैटरल एग्रीमेंट चाह रहा है जो दो, दो तरफा ताल्लुकात की बिना पे खड़ा होना कि डिफेंस डील की तरफ। अब अगर हम देखते हैं चाइना का वे फॉरवर्ड यहाँ पे क्या है, क्योंकि चाइना बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट और सालसी शो कर रहा है, तो चाइना की कोशिश है जो one belt one road initiative है उसको सेव किया जा, जा सके और उसकी इन्वेस्टमेंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जा सके, ठीक है। इसीलिए जो चाइना है अब उसका जो मॉस्को के साथ जो हालात चल रहे हैं, मॉस्को का, का मतलब ये है कि चाइना एक साइड पे और साथ में वो रशिया के साथ भी अपने हालात को लेके चल रहा है, क्योंकि उसे पता है कि रशिया की अगर अभी यहाँ सपोर्ट नहीं करेगा, जो कि हम नेक्स्ट बात करेंगे, ठीक है, किसी और के अंदर, तो वो अगर रशिया की सपोर्ट नहीं करेगा और दोबारा से रशिया को अगर शिकस्त हो जाती है अमेरिका के हाथों यूक्रेन के अंदर, तो अल्टीमेटली फिर से अमेरिका जो है दुनिया के अबूजी बन के बैठ जाएंगे, जो कि चाइना बर्दाश्त नहीं कर सकता। क्योंकि कोल्ड वॉर में पहले रशिया और अमेरिका एक साइड पे थे, रशिया की सपोर्ट नहीं थी, जबकि अमेरिका की साइड पे वेस्ट की सपोर्ट थी, उसे वेस्ट के सारे कंट्रीज से सपोर्ट कर रहे थे। लेकिन इस बार जो है वो चाइना की अप्रोच डिफरेंट है, और ये आपने देखा कि करंट मीटिंग भी हुई जो कि रशिया और चाइना के प्रेसिडेंट्स के बीच में हुई, तो जिसमें चाइना ने खुल के बात कही है कि भाई वो अमेरिका को रशिया को सपोर्ट करेगा इस फ्रंट के ऊपर। क्यों? क्योंकि अब वो इस बार रशिया को अकेला नहीं होने देगा। तो ये लॉन्ग टर्म प्लान है कि अब ईस्ट को हम कहते हैं ना, अब ये ईस्ट का दौर आ चुका है कि पहले वेस्ट का दौर था तो अब ईस्ट के जो है वो मुल्क आगे बढ़ेंगे। तो इसीलिए जो कॉरिडोर है वो ईरान में मौजूद है इसका, चाइना का। और अब ये कोशिश ये हो रही है चाइना की कि चाइना को ये पता है कि अमेरिका ने जो है पाबंदियां लगाई हुई हैं रशिया के ऊपर, ठीक है, नहीं रूस के ऊपर पाबंदियां हैं, तो अल्टीमेटली वहां से तो उसे समंदरों की एक्सेस नहीं मिलेगी, लेकिन अगर इस साइड पे एक्सेस की जाती है, यानी कि यहाँ ईरान के साथ ताल्लुकात बेहतर किए जाते हैं, तो ईरान के साथ देखिए यहाँ इस मैप में आप देखिए ये है रशिया, ठीक है, इस रशिया में ये जो आपको पिक्चर्स दिखाई दे रही हैं, जो लाइनें हैं, ये है belt and road initiative B R I जो है।
कहाँ कहाँ से ये गुजर रहा है। तो अब यहाँ पे इस साइड पे अगर हम देखते हैं जो कॉर्ड्स बना हुआ है जिसमें अमेरिका जो है वो एक साइड पे है, इंडिया है और इस ऑस्ट्रेलिया भी इसमें शामिल है, जापान शामिल है। तो यहाँ पे काउंटर किया जा रहा है कि इसको चाइना को, तो चाइना ये चाह रहा है कि वो यहाँ से ही गुजरे, अपने हालात को यहाँ, अपने जो उसका रूट है उसको यहाँ पाकिस्तान के अंदर से सी पैक से या फिर अफगानिस्तान से गुजरते हुए ईरान से वो इसको लेके आगे जाए सेंट्रल एशिया तक और ख़ास करके साथ में वो लेके जाए यहाँ पे इस यूरोप तक, ठीक है। इसी तरह से अब रशिया के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो इन समंदरों से तो अब ट्रेड कर नहीं सकता क्योंकि उसकी जंग लगी हुई है, तो उसे भी ईरान का रास्ता चाहिए कि ईरान के रास्ते से यहाँ जो है वो अरेबियन सी के अंदर आए और यहाँ से अपनी ट्रेड को आगे लेके जाए। तो ये लॉन्ग टर्म एक प्लानिंग है और लॉन्ग टर्म प्लानिंग में भी इस चीज़ का फ़ायदा होगा। तो चाइना जो है वो क्या कर रहा है जी, वो चैलेंज कर रहा है वॉशिंगटन को या अमेरिका को मिडिल ईस्ट के अंदर, कि उसकी पूरी कोशिश है मिडिल ईस्ट के अंदर से अमेरिका को कम से कम निकाल के बाहर फेंका जाए, ताकि ये पूरे का पूरा जो रीजन है, ये देखिए यहाँ पे जिसको मैं ये हाईलाइट कर रहा हूँ, ये पूरा जो रीजन है मिडिल ईस्ट का, ठीक है, सेंट्रल एशिया का और ये जो साउथ एशिया का पूरा रीजन है, इसमें अमेरिका का इन्फ्लुएंस कम से कम हो, ताकि ये रीजन पूरा जो है वो एक बेल्ट बन सके और यहाँ पे सुकून हो सके। और एट the end अगर हम देखते हैं अमेरिका का रिस्पॉन्स इसके ऊपर क्या है, जैसे मैंने कहा अमेरिका जो है बिल्कुल भी खुश नहीं है इसके ऊपर, क्योंकि इससे पहले दो हज़ार बाईस में जब ये मीटिंग हुई थी तो उसमें अमेरिका ही जो है वो देख रहा था कि उसी के थ्रू सारे के सारे मिडिल ईस्ट के जो फैसले हैं वो ये चाह रहा था कि उसी के थ्रू हों, लेकिन जब उसको बाईपास कर दिया गया अमेरिका को, तो अमेरिका जो है वो बिल्कुल भी हैप्पी नहीं है न्यू डेवलपमेंट्स के साथ। गो के सामने वो कह रहा है, लेकिन अल्टीमेटली अभी भी वो एक कोशिश कर रहा है कि मिडिल ईस्ट के कुछ कंट्रीज जो है जैसे कुवैत है या यू ए ई है जो आई टू you to का हिस्सा है, उसको साथ मिला के तो यहाँ पे खास करके जो प्रॉक्सी वॉर लगी हुई है ईरान के अंदर, शाम के अंदर, उनको जो है किस तरह से बढ़ाया जाए और उसके थ्रू ये जो डील्स हैं उनको ख़राब किया जाए, तो इसकी वो कोशिश ज़रूर होगी। इस तरह से मिडिल ईस्ट में जो है वो रोल जो है अब अगर अमेरिका का ख़त्म हो जाएगा तो अल्टीमेटली एक बहुत बड़ा धचका है कि सौ साल से बादशाह चल रही थी, अचानक से वो ख़त्म हो जाए तो ये बहुत मुश्किल है, ठीक है। और साथ साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि अमेरिका के रूल अब एंड होने जा रहा है, क्योंकि जो डॉलर का रूल था दुनिया के ऊपर, अब अल्टीमेटली ये जो न्यू बेल्ट बना है, ठीक है, इससे पहले ये बेल्ट मौजूद है और साथ में जो ब्रेग्जिट की कंट्रीज हैं, बाकी जो कंट्रीज है वो कोशिश कर रहे हैं कि वो क्या करें, वो चाइना की जो करेंसी है, ठीक है जी, युआन जो है उसमें ट्रेड कर सके या अपनी एक नई करेंसी डेवलप कर सके जो चाइना को भी एक्सेप्टेबल हो, जो कि यहाँ रीजन के अंदर जितने कंट्रीज हैं उन सब के लिए जो है वो एक्सेप्टेबल हो। उसके लिए जो है वो कोशिश की जा रही है कि रीजनल, जैसे कि अब न्यू करेंसी डेवलप करने की कोशिश की जा रही है चाइना की तरफ से, इंडिया की तरफ से, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका और ईरान, ठीक है, और साथ में अब रशिया भी शामिल हो चुका, सऊदीया भी शामिल हो चुका। तो ये सारे ये चाह रहे हैं कि यहाँ पे जो डॉलर है वो ख़त्म हो जाए, ठीक है, क्योंकि डॉलर तो उनके कंट्रोल में नहीं अल्टीमेटली, तो यहाँ पे एक नई करेंसी जो है लेके जाई जाए। अब देखिए इंडिया की करेंसी भी जो है वो एक्सेप्टेबल हो गई है चार पांच कंट्रीज के अंदर, इस तरह से चाइना भी जो है, और ख़ास करके जो साउथ के कंट्रीज हैं, साउथ अमेरिका के कंट्रीज हैं जैसे अर्जेंटीना वगैरह, वो भी ये कह रहा है कि हम क्या है वो चाइनीज करेंसी के अंदर डील करेंगे, उन, उनसे जो चीज़ें ले रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, यानी कि अमेरिका के अपने रीजन के साइड पे भी उन्हें अब जो है वो टफ टाइम देखना पड़ेगा और डॉलर के का रूल जो है खत्म होने लगा है, ठीक है। अब यहाँ पे एट the end question ये आता है कि फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान क्या है।
फिलहाल हालात बहुत बुरे हैं, आप आपने ये देखा, क्योंकि पाकिस्तान भी कोशिश कर रहा है कि वो बैलेंस अप्रोच अपनाए चाइना के साथ भी, क्योंकि पाकिस्तान सीपैक का हिस्सा है। लेकिन हम ये जानते हैं कि यहाँ पे यू एस का भी बहुत बड़ा होल्ड है और शुरू से रहा, तो यू एस कभी नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान चाइना के साथ जाए और सीपैक को आगे लेके जाए और इस तरह से पाकिस्तान भी इस बेल्ट का हिस्सा बन जाए, क्योंकि अगर पाकिस्तान इस बेल्ट का हिस्सा बन जाता है तो इस पूरे रीजन में कोई ऐसा कंट्री नहीं रहेगा सिवाय इंडिया के। जबकि इंडिया अपनी अब क्योंकि वो फॉरेन पॉलिसी जो है उसको अलग से बनाता है इंडिपेंडेंटली, तो वो उससे इतना फ़ायदा नहीं दे सकता जितना पाकिस्तान दे सकता है। तो इसलिए यू एस कभी नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान जो है वो इस ब्लॉक का हिस्सा बन जाए, इसलिए वो चाहेगा कि एक आध कंट्रीज यहाँ पे इस रीजन के अंदर हर सूरत यू एस के पास रहना चाहिए ताकि यहाँ पे इस अलायंस को टफ टाइम दिया जा सके। तो वही वॉर ऑफ प्रॉक्सी वॉर आप समझ लें पाकिस्तान के अंदर भी लगी हुई है। यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज की वॉर है, जैसे पी टी आई है, अब उसकी कोशिश थी जैसे वो रशिया गया गए थे पी टी आई इमरान खान साहब, तो अल्टीमेटली अब वो कुछ और कोशिश कर रहे हैं क्योंकि उन्हें पता है कि अब ईस्ट का टाइम स्टार्ट हो रहा है, तो अल्टीमेटली ईस्ट के कंट्रीज के साथ या चाइना के साथ ताल्लुकात बनाएंगे तो ही हम डॉलर से जान छुड़ा सकते हैं अल्टीमेटली, वरना ये डॉलर के कर्जे, डॉलर का रेट, ये पाकिस्तान में यही चलता रहेगा, यही गेम्स होंगी। लेकिन जो हमारी इलीट है वो कभी ये नहीं चाहेगी, क्योंकि इलीट के इंटरेस्ट जो हैं वो सारे के सारे वेस्ट में हैं और इस वजह से उनके लिए बहुत मुश्किल है कि वो यहाँ पर जो है उनकी इन्वेस्टमेंट वेस्ट में है, उनका सारा कारोबार सब कुछ वेस्ट में है, तो वो कभी ये नहीं चाह सकते कि हम चाइना या इस न्यू ब्लॉक की तरफ जाएँ, वो यू एस की तरफ ही जाएंगे। तो इसलिए ये वॉर पाकिस्तान में लगी रहेगी। तो पाकिस्तान को ये तय करना होगा कि वो बैलेंस अप्रोच के तहत कैसे आगे बढ़ सकता है ताकि वो दोनों के लिए जो है वो बेहतर हो सके। साथ साथ अब देखिए पाकिस्तान जो है वो यूक्रेन को असला भी सप्लाई कर रहा है, तो ये भी इल्जाम पाकिस्तान के ऊपर है और बी बी सी की स्टोरी भी आ चुकी है कि वो असला सप्लाई कर रहा है। तो अल्टीमेटली ये भी पाकिस्तान ने खुद ही ड्रॉ कर दिया कि वो वेस्ट को ये भी पार्टनर रखेगा ना कि ईस्ट को। लेकिन अब नई गवर्नमेंट आती है, वो क्या करेगी, कैसे करेगी, ये कुछ नहीं कहा जा सकता, ठीक है। तो डॉलर इकोनॉमी है। तो ये ओवरऑल हमने देखा कि कैसे जो है वो न्यू डायमेंशन सेट हो रही है और किस तरह से फ्यूचर जो है वो middle east का चेंज होने जा रहा है, ठीक है।